आज हम बनाएंगे चटा के दार अंदा भुर्जी पैन में थोड़ा सा ओईल लें बटर डाले बारिक कटा हुआ प्यास अब इसे सौते कर ले बारिक कटी हुई हरी मिर्च और अधरक डाले बारिक कटा हुआ टमाटर मसालों के लिए सबसे पहले इसमें नमक स्वादनुसा डाले हल्दी पाउडर गरम मसाला और लाल मिर्च पाउडर मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर ले ताके वो एक गुसरे में अच्छे से गुल मिल जाए अगर आपको बुर्जे थोड़ी सी ड्राय चाहिए तो इसे करीबन पांच मिनिट तक पकाएं अपैटे हुए अंडे को इसमें डाले आपकी बुर्जे थोड़ी सी सॉप्ट हो जाए इसके लिए इसमें थोड़ा सा बटर डाले आपके एक बुर्जे अब तयार है इसे आप गर्मा गरम परोसे और संडे मॉर्णिंग को अपनी फैमिले के साथ इसे एंजॉई करेंगे हुए नग्मा उटके लिए अपके लिएज़ को मॉर्णूब तो एंडे को मॉर्मा भीरे मॉर्ण को प्योंड को अवरी के साथ तो चाहँति है झाल झाल